Now start करेंगे Django rest framework के साथ। सो फर्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। सो क्विक स्टार्ट गाइड के लिए आप यहाँ पे आपको ट्यूटोरियल में क्विक स्टार्ट यहाँ से इसको आप फॉलो करके आराम से स्टार्ट कर सकते हो, या फिर आप हमारे ब्लॉग को फॉलो कर सकते हो। blog.feelfreetocode.com पे आओगे तो उसका जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो यहाँ पे आ जाओगे आप quick start with Django REST framework, ठीक है। उसके साथ हमको स्टार्ट करना है, हमने पाइथन इंस्टॉल कर लिया, हमको अब Django इंस्टॉल करना है। तो चलिए Django इंस्टॉल कर लेते हैं। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करेंगे और यहाँ पे हम Django install करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा CLS and Django install करना है। सो हम यहाँ पे pip install Django। अब Django का मैं यहाँ पे यूज़ करना चाहता हूँ 3.1.1 ये वाला वर्जन। तो अगर आप फ्यूचर में वीडियो देख रहे हैं, पाइथन Django update हो चुका है, तो आप यही वाला वर्जन इंस्टॉल करने के लिए इस कमांड को फायर कर सकते हैं, pip install Django 3.1.1। तो इससे जो Django का 3.1.1 जो वर्जन है वो आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा। मैं यहाँ पे वर्चुअल एनवायरनमेंट का यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सारे प्रोजेक्ट हम एक ही वर्जन के साथ रन करना चाहते हैं और भी जो क्रिएट करूँगा मैं आने वाले टाइम पे, तो मैं वर्चुअल एनवायरनमेंट का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, सीधे यहाँ पे ग्लोबली मैं यहाँ पे सारे पैकेजेस इंस्टॉल कर रहा हूँ। ओके, सो यहाँ पे हमने Django को इंस्टॉल कर लिया है। ना हमें प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है। तो Django install हो चुका है। तो मैंने यहाँ पे जो फोल्डर है मेरे पास कोर्सेज के अंदर मैंने DRF करके एक फोल्डर क्रिएट किया, यहाँ पे मैं सारे प्रोजेक्ट क्रिएट करूँगा, ठीक है। सो यहाँ पे मुझे शिफ्ट होना है पहले। सो यहाँ पे मैंने कहा CLS CD desktop पे जाना है। इसके बाद मुझे जाना है CD courses के अंदर CLS, यहाँ पे मुझे जाना है DRF folder के अंदर और यहाँ पे मुझे प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है। तो मैं यहाँ पे कहूँगा Django admin और यहाँ पे मैं लिखूँगा हाइफन वर्जन, ठीक है, Django admin के Django admin hyphen version hyphen hyphen version। तो इसमें मुझे दिखेगा 3.1.1, मतलब Django का जो 3.1.1 वर्जन है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। Now CLS। तो जब भी हम Django REST framework के साथ स्टार्ट करते हैं तो Django REST framework क्या है, एक एप्लीकेशन है, जैसे हम अपने आप एक ऐप बनाते हैं वैसे ही वो एक ऐप है। तो हमें इसके लिए पहले Django project start करना पड़ेगा। तो Django project start करेंगे, then उसके बाद हम इसमें Django REST framework को इंक्लूड करेंगे। तो पहले Django का एक प्रोजेक्ट स्टार्ट कर लेते हैं। CMD में वापस आऊँगा मैं और यहाँ पे हम लिखेंगे Django admin start project, इसको मैं नाम देना चाहता हूँ क्विक स्टार्ट, और उसके बाद एक पीरियड ऐड करेंगे स्पेस देके एक डॉट। इससे क्या होगा, डबल डबल फोल्डर क्रिएट नहीं होंगे, यहीं पे एक क्विक स्टार्ट फोल्डर ये यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। क्विक स्टार्ट फोल्डर वहीं पे manage.py, ठीक है। सो अगर आप एक और फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं यहाँ पे, तो मैं क्या करूँगा, इसको डिलीट करूँगा, इसकी ज़रूरत नहीं है, और इसको मैं जो डॉट है वो हटा दूंगा क्विक स्टार्ट। तो इससे क्या होगा, क्विक स्टार्ट फोल्डर क्रिएट होगा, then quick start के अंदर हमारा प्रोजेक्ट एंड then यहाँ पे एक manage.py, तो इसको भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। ये मैंने किया। इसके बाद मुझे इसके अंदर जाना है, मैंने कहा cd quick start के अंदर आ चुका हूँ मैं। नाउ यहाँ पे मैं अभी कहाँ पे हूँ, DRF के अंदर क्विक स्टार्ट, मतलब कि यहाँ पे। अब ये मेरे पास यहाँ पे एक प्रोजेक्ट है, ठीक है। ये क्या है मेरे पास एक प्रोजेक्ट, तो इसके अंदर मैं यहाँ पे एक ऐप क्रिएट करना चाहता हूँ। मैं कहूँगा cd quick start, अंदर आ चुका हूँ मैं, कहाँ पे आ चुका हूँ मैं, इस फोल्डर के अंदर यहाँ पे। अब यहाँ पे मुझे एक ऐप क्रिएट करना है। तो इसके लिए हम कहेंगे CLS Django project sorry Django admin start app। App का नाम क्या रखना, तो मैंने कहा जस्ट ऐप। यहाँ पे एक ऐप क्रिएट हो चुका है ये, ठीक है। Now application को रन करेंगे। सो python manage.py। इससे पहले हम अपने ऐप को रजिस्टर करेंगे settings.py में। तो यहाँ पे मैं VS Code को ओपन करूँगा। ये VS Code हमने ओपन किया, यहाँ पे हम settings.py में जाएंगे और कुछ अगर आपको रिकमेंडेड कुछ एक्सटेंशन आते हैं तो इंस्टॉल कर लीजिए, नहीं आता है तो आप यहाँ एक्सटेंशन में जाके यहाँ सर्च करेंगे पाइथन, तो ये आपको एक्सटेंशन मिलेगा, आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। settings.py में आएंगे और यहाँ पे हम अपने इंस्टॉल्ड ऐप के अंदर अपने ऐप का पाथ देंगे। तो हमारा जो क्विक स्टार्ट फोल्डर उसके अंदर ऐप है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा quick start.app, save किया। ओके, now run करेंगे इसको। तो वापस कमांड प्रॉम्प्ट में आएंगे, CLS python manage.py नहीं है यहाँ पे, सो एक फोल्डर आप आएंगे क्योंकि क्विक स्टार्ट फोल्डर के अंदर manage.py है। तो python manage.py run server, तो रन हो गया सर्वर, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। अब वापस आएंगे ब्राउज़र पे और यहाँ पे हम देखेंगे localhost:8000। यहाँ पे जो Django का जो वेब एप्लीकेशन है मेरा वो स्टार्ट हो चुका है। अभी हमने कोई माइग्रेशंस अप्लाई नहीं किए हैं, सुपर यूजर क्रिएट नहीं किया क्योंकि हमारे पास डेटाबेस नहीं है। तो हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे MySQL server को, तो उसको हम कनेक्ट करेंगे, देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कैसे MySQL server को इससे हम यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं।